Hello friends and dear students, आप सभी ने biochemistry में, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, फार्माकोग्नोसी या फिर बायोलॉजी इत्यादि में Glucose के स्ट्रक्चर को बहुत बार देखा होगा और आप लोगों से कई सारे प्रश्न आते हैं कि सर Glucose का एग्जैक्टली स्ट्रक्चर कैसा है या जो उसका ओपन स्ट्रक्चर है उसको ring structure में या साइक्लिक स्ट्रक्चर में हम किस प्रकार से बदल सकते हैं। तो यही आज का हमारा टॉपिक है, जहां पर हम लोग open chain structure of glucose को उसके साइक्लिक स्ट्रक्चर में बदलना सीखेंगे और इस तरीके से जानने की कोशिश करेंगे कि Glucose का स्ट्रक्चर कैसा होता है। मैं हूं Dr. Parjanya Shukla, चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं Glucose का Open Chain Structure, जो कि हम लोग हमेशा से देखते आ रहे हैं और हमें बताया गया, और इसकी खास बातें क्या है वो भी देखना पड़ेगा हमें कि जो हमारा Glucose है वो हम बोलते हैं कि छः कार्बन की एक चेन होती है। इस छः कार्बन की चेन के साथ साथ जो कार्बन नंबर वन है हमारा, वहाँ पर हमें एक एल्डिहाइडिक ग्रुप यानी कि C double bond O H या फिर सी एच ओ ग्रुप देखने को मिलता है। साथ ही साथ इसमें एक और ख़ास बात है कि ये एक अल्कोहलिक कंपाउंड हम कह सकते हैं या पॉली अल्कोहलिक कंपाउंड या पॉली हाइड्रोक्सी कंपाउंड कह सकते हैं, क्योंकि कार्बन नंबर दो, तीन, चार, पाँच और छः इन सभी जगहों पर हमें ओ एच ग्रुप जो है यहाँ पर देखने को मिलता है। साथ ही साथ एक और ख़ास बात है, ये एक डी Glucose का स्ट्रक्चर मैंने बनाया है जहाँ पर कार्बन नंबर तीन पर जो ओ एच ग्रुप आप देख रहे हैं वो अलग साइड में दिख रहा है। लेकिन अगर आप डी और एल की जो परिभाषा मैंने आपको बताई थी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री वाले वीडियोस में, वहां मैंने कहा था कि ग्लिसरल्डिहाइड के साथ हम इसका कंपैरिजन करते हैं। जो सेकंड लास्ट कार्बन है उस सेकंड लास्ट कार्बन के ऊपर जब अगर ओ एच ग्रुप जो है वो राइट साइड में लगा हुआ है तो उसे हम डी बोलेंगे, क्योंकि ग्लिसरल्डिहाइड में भी यहाँ पे ये डी ग्लिसरल्डिहाइड में भी लगा होता है इसीलिए, और अगर ये लेफ्ट साइड में लगा होता है इसे एल Glucose बोलते हैं। बट ये हमारा क्या है, डी Glucose है और डेक्सोरोटेटरी है क्योंकि यहाँ पर प्लस साइन भी जो है वो लगा हुआ है। आइए अब बात करते हैं कुछ और खास बातें। तो यहाँ पर दो, तीन, चार और पाँच, ये आपके चार के चार कार्बन जो दो से पाँच के बीच में पड़ते हैं, ये एक कायरल कार्बन्स हैं। देखिए कैसे, क्योंकि इन सभी कार्बन्स के ऊपर ग्रुप अलग अलग लगे हैं, एक तरफ ओ एच, एक तरफ हाइड्रोजन, एक तरफ ये एल्डिहाइडिक ग्रुप और एक ये तरफ पूरा का पूरा ग्रुप। तो ये क्या है, कायरल कार्बन। इसी तरीके से ये तीन, चार और पांच भी कायरल कार्बन्स हैं। अब आइए इसको हम अ, अ, समझने की कोशिश करते हैं कि ring structure में कैसे बदल रहा है या इसके ring structure में क्यों ये पाया जाता है। ज़्यादातर समय पर ये ring structure में ही पाया जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि जब आप इनको, इनको अगर आप 90 डिग्री पे बदलें, क्योंकि आपको ये भी समझना है कि ओ एच ग्रुप एग्जैक्टली हम कैसे लगाएंगे, ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो ये जो हमारा Open Chain Structure हमने लिख रखा है, अगर डी का लिख रखा है तो डी का, अगर एल का लिख रखा है एल का, तो इसे आप एग्जैक्टली 90 डिग्री क्या कर दीजिए, घुमा दीजिए। ठीक है, 90 डिग्री क्या करना है, घुमा देना है। तो जब आप इसे 90 डिग्री घुमाएंगे तो ये कुछ ऐसे पलट जाएगा। इसको हमने पलट लिया, देखिए ये सी जैसे यहाँ पे लिखा था वैसे ही है, ये एच, अब आप 90 डिग्री करेंगे तो एच ऊपर और ओ एच कहाँ आ जाएगा इसका, नीचे। तो इस ओ एच को आप यहाँ लगा दीजिए नीचे। यहाँ पर ये ओ एच ऊपर लगा हुआ है तो यहाँ पे भी जब आप इसको पलटिएगा तो ओ एच कहाँ आ जाएगा, ऊपर। ऐसे ही यहाँ पे एच है तो इधर क्या आ जाएगा, ओ एच, और ये ओ एच कहाँ है, ऊपर है। एक और खास बात है कि जब ये रिंग है तो ये ट्विस्टेड रिंग हो, सॉरी, ये जो चेन है वो थोड़ी सी ट्विस्ट हो जाती है। ट्विस्ट होने का मतलब है कि हमारा कार्बन नंबर वन, टू, थ्री और फोर, ये हमारा जो प्लेन है, जैसे कागज है, इससे ऊपर चला आता है, यानी कि आपके स्क्रीन की तरफ ये ऊपर की तरफ आ रहा है, यहाँ से ऊपर की तरफ, और बाकी चीज़ें जो है वो नीचे पड़ी हैं। ये वाला OH ग्रुप भी कहाँ है, ऊपर ही लगा हुआ है। तो अब ऐसी संभावना बनती है जहाँ पर हमारे कार्बन नंबर फाइव का जो OH ग्रुप है वो हमारे कार्बन नंबर वन के CHO group के पास पहुंच जाता है। अब अगली बात जो आपके सामने आएगी वो ये है कि हमने पहले भी बताया आपको कि यहाँ पर जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑक्सीजन की वो थोड़ी सी ज़्यादा है और मीजोमेरिक इफेक्ट लगने की वजह से यहाँ पर जो कार्बन है इसके ऊपर स्लाइड जो है वो क्या आएगा, इसके इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन की तरफ ज़्यादा खींचे रहेंगे, जिसमें से कार्बन के ऊपर स्लाइड पॉजिटिव चार्ज और ऑक्सीजन के ऊपर स्लाइड निगेटिव चार्ज हमेशा दिखाई देता है। अगर ये OH इसके पास पहुंचेगा तो इस कार्बन और सॉरी इस ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में भी सेम केस है। ये हमारा जो हाइड्रोजन है it is a polar one, जहां पर स्लाइड पॉजिटिव चार्ज और इस ऑक्सीजन के ऊपर स्लाइड निगेटिव चार्ज भी हमें यहां पर लगातार देखने को मिलता है। तो इसी वजह से जब ये दोनों एक दूसरे के पास आएंगे तो यहाँ पर एक बहुत बड़ी संभावना बनती है कि ये जो हमारा हाइड्रोजन है that hydrogen will transfer to this oxygen, क्योंकि यहाँ पर स्लाइट निगेटिव चार्ज दिख रहा है, और ये स्लाइट निगेटिव जो ऑक्सीजन है ये हमारे स्लाइट पॉजिटिव कार्बन के साथ क्या जुड़ जाए, यहाँ पर बॉन्ड बना ले। तो ये यहाँ पर इसको बॉन्ड बनाएंगे तो ये बॉन्ड क्या होगा, ब्रेक होगा, यहाँ पर क्या आ जाएगा, निगेटिव चार्ज, और इस निगेटिव चार्ज के आने की वजह से ये जो हाइड्रोजन है वो कहाँ ट्रांसफर हो जाएगा, इस ऑक्सीजन के पास। तो पहले क्या होगा, ये जो आपका निगेटिवली चार्ज ऑक्सीजन है हाइड्रोक्सी ग्रुप के कौन से, पांचवें नंबर के हाइड्रोक्सी ग्रुप से, वो अटैक करेगा इस कार्बन के ऊपर, क्योंकि यहाँ पर स्लाइट पॉजिटिव चार्ज दिखाई देता है, इससे अट्रैक्ट होगा, इस पर अटैक करेगा, और जब ये इस पर अटैक करके इसके साथ जुड़ेगा, बॉन्ड बनाएगा, तो ये जो आप देख रहे हैं bond, it will be break, double bond जो है ये पाई बॉन्ड है, ये जो ब्रेक होगा, ऑक्सीजन के ऊपर आएगा निगेटिव चार्ज, और ये जो हाइड्रोजन इसने यहाँ से छोड़ा था वो हाइड्रोजन कौन ले लेगा, ये ऑक्सीजन, और इसी के साथ यहाँ पर क्या हो जाएगा, रिंग का फॉर्मेशन। ये कार्बन नंबर सिक्स भी यहाँ पर उपलब्ध है। आइए अब इसी जो बात को जो मैंने कहा इसी को हम लोग यहाँ पर लिख लेते हैं, तो हमारा रिंग स्ट्रक्चर बन जाएगा। ये था हमारा कार्बन नंबर वन, इस कार्बन नंबर वन के साथ हमारा जुड़ा हुआ है कार्बन नंबर टू, इसके साथ जुड़ा हुआ हमारा कार्बन नंबर थ्री, इसके साथ जुड़ा है हमारा कार्बन नंबर फोर, इसके साथ जुड़ा है हमारा कार्बन नंबर फाइव, और कार्बन नंबर सिक्स पे भी जुड़ा है जो कि C H two O H के रूप में हमने पहले ही लिख रखा है। बाकी चीज़ें वैसे लिख लीजिए। यहाँ पर हाइड्रोजन है, इसको हम नीचे भी लिख सकते हैं, यहाँ पे एग्जैक्टली ये यहाँ पे रहेगा, प्लस अगर आप चाहते हैं तो इसको हम यहीं पे लिख लेते हैं, ज़्यादा आसान रहेगा, नहीं तो आप बाद में कहेंगे कि गलत हो गया। तो इसको हम यहाँ से हटा देते हैं इस हाइड्रोजन को, और यहाँ पे क्या कर देते हैं, इसको लगा देते हैं। तो ये हो गया यहाँ पे आपका हाइड्रोजन प्लस ये जैसे लगाया था इसको पलटा था 90 डिग्री, बिल्कुल वही बात याद रख करके ये हाइड्रोजन यहाँ पर, ये OH यहाँ पर, यहाँ पर एक OH, यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ पर OH। और इस पे आप ध्यान दीजिएगा, अब यहाँ पे क्या होने जा रहा है, इस ओ के साथ, ये जो ओ था हमारा, इस ओ के साथ अब ये कार्बन क्या हो गया, जुड़ गया। तो एक रिंग का सिस्टम यहाँ पे बन गया और इस ओ के साथ, इस ओ पे ये हाइड्रोजन आ गया था तो डबल बॉन्ड हट गया और यहाँ पे क्या आ गया, OH, और यहाँ पे हाइड्रोजन तो पहले से ही था। तो ये कुछ इस प्रकार से स्ट्रक्चर जो है वो आपके सामने बन करके मिला। अब एक और खास बात आपको देखने को मिलेगी कि ये, ये, ये और ये, ये चारों तो पहले से ही क्या थे, हमारे कायरल कार्बन्स थे, लेकिन जैसे ही आपने ये ट्रांसफर करवाया वैसे ही अब जो ये वाला कार्बन है, कार्बन नंबर वन हमारा, कार्बन नंबर वन भी अब एक कायरल कार्बन के रूप में आ गया है। यहां पर भी देखिए कि चार डिफरेंट ग्रुप्स अब इस कार्बन पे भी लगे हुए हैं। तो ये एक नया बना हुआ कायरल कार्बन है और इसकी वजह से एक नए प्रकार की आइसोमेरिज्म भी यहां पर शुरू होगी, जिसे हम लोग Anomers के नाम से जानते हैं। अगर ये OH ग्रुप ऊपर की साइड लगा हुआ है या राइट साइड में लगा हुआ है, तब हम लोग इसे बोल, सॉरी, ऊपर की तरफ लगा हुआ है या इसको ऐसा पलट देंगे तो ये लेफ्ट साइड में लग जाएगा, तो इसे हम कहते हैं बीटा। जो हमने अभी स्ट्रक्चर बना रखा है ये है बीटा डी प्लस Glucose, इसे हम लोग क्या कहते हैं, बीटा डी प्लस Glucose. और अगर यही OH ग्रुप नीचे साइड लगा होता है तो इसे हम कहते हैं अल्फा, और फिर इसका नाम होता है अल्फा डी प्लस Glucose. अब एक और खास बात है कि जैसा पहले भी हमने बताया कि कार्बन नंबर वन से दो, दो से तीन और तीन से चार, ये सब जो हैं वो एबव द प्लेन होंगे। तो जब भी कभी गाढ़ी लाइन से बना हो तो आप समझ जाइए कि वो क्या होता है, एबव द प्लेन है। तो ये भी चीज़ हमको रिंग में याद रखनी है। तो ये हो गया हमारा रिंग का स्ट्रक्चर। फिर से एक बार देख लेते हैं, जो हमारा Open Chain Structure है, इसमें कार्बन नंबर पाँच पे जो ये OH ग्रुप लगा हुआ है, जब ये रिंग को हम लोग 90 डिग्री पे घुमाते हैं, सीधा रखने की कोशिश करते हैं, तो ये जो आपका वन टू थ्री है, ये क्या होते हैं कि नीचे की तरफ, सॉरी प्लेन से ऊपर की तरफ आ जाते हैं, जिससे इस OH के पास पहुंच जाएंगे। ये जब इस OH ग्रुप के पास पहुंचेंगे तो इसके ऊपर जो पॉजिटिव चार्ज है उसकी वजह से ये जो ऑक्सीजन है ये अटैक करेगा हमारे कार्बन के ऊपर और इसके साथ क्या करेगा, बॉन्ड बनाएगा। ये जो डबल बॉन्ड्स हैं ये ब्रेक होंगे, जिसकी वजह से हाइड्रोजन जो यहाँ पर इस बॉन्ड के बनाने पर ही हाइड्रोजन यहाँ से रिलीज होगा H plus, वो क्या करेगा, इस ऑक्सीजन O minus के ऊपर आकर के जुड़ेगा और यहाँ पे आपको क्या मिल जाएगा, हाइड्रोक्सी ग्रुप। इस तरीके से कार्बन नंबर पाँच से कार्बन नंबर वन के बीच में एक जो है आपकी ओ के साथ जुड़ करके रिंग सिस्टम का फॉर्मेशन कंप्लीट हो जाएगा। प्लस ये जो कार्बन नंबर वन है ये भी अब एक कायरल कार्बन के रूप में कन्वर्ट हो जाएगा। पहले ये कायरल कार्बन नहीं था, लेकिन अब ये कायरल कार्बन है, जहां पे चार डिफरेंट ग्रुप्स लगे हुए होते हैं उन्हें कायरल कार्बन कहते हैं। और ये OH ग्रुप अगर अपर साइड में लगा हुआ है तो बीटा, अगर ये लोअर साइड में लगा होता है तो इसे क्या क्या कहते हैं, अल्फा कहते हैं। ये जो प्रोजेक्शन आपके सामने बन करके आया है इसे हम लोग हावर्थ पोजीशन के नाम से भी जानते हैं इस रिंग स्ट्रक्चर को। एक और खास बात है कि अगर इसे फिशर प्रोजेक्शन में लिखते हैं तो हम लोगों को मालूम है, हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं, हमने आपको पहले भी फिशर प्रोजेक्शन के बारे में बताया था। फिशर प्रोजेक्शन जो होता है वहां पे हम लोग सीधी लाइन खींच करके इंटरसेप्ट लगाते हैं, जहां जहां इंटरसेप्ट होता है वहां वहां पे हमें क्या देखने को मिलता है, कायरल कार्बन देखने को मिलता है। अब या कार्बन, कार्बन होता है वहां पे। ये हमारा एल्डिहाइडिक ग्रुप था कार्बन नंबर वन, ये हमारा कार्बन नंबर वन था, ये हमारा कार्बन नंबर टू, ये हमारा थ्री, ये फोर, ये फाइव, ठीक उसी तरीके से, और ये हमारा कार्बन नंबर सिक्स। इसको भी हमने क्या करना है, रिंग में रूप देखना है, तो हमें समझना होगा कि ये कार्बन नंबर फाइव है ये पास पहुंच जा रहा है कार्बन नंबर वन के, सॉरी कार्बन नंबर फाइव पे जो ये OH ग्रुप है। जब हम इसके टिल्ट करते हैं, मोड़ते हैं, चेन को घुमा सकते हैं। आप कोई भी चेन है, लोहे की चेन है, उसे आप घुमा सकते हैं। तो ये क्या होगा, ये कार्बन नंबर पाँच का OH ग्रुप जो है वो कार्बन नंबर वन के CHO group के पास पहुंच जाएगा, जिसकी वजह से यहाँ से हाइड्रोजन कहाँ ट्रांसफर होगा, इस ऑक्सीजन को, और ये जो कार्बन है वो ऑक्सीजन के साथ एक बॉन्ड बनाएगा। तो ये कार्बन नंबर वन से कार्बन नंबर पाँच के बीच में एक ऑक्सीजन के साथ लिंकेज हो रही है, रिंग का सिस्टम बन रहा है, जैसे भी आपने ऊपर रिंग स्ट्रक्चर देखा। और एक और खास बात हो रही है कि ये जो कार्बन है ये भी अब एक कायरल कार्बन के रूप में कन्वर्ट हो रहा है। तो अगर ये कायरल कार्बन पे OH ग्रुप जो ये लगा हुआ है, ये OH ग्रुप के लगने की वजह से और इस आ, आ, क्या नाम है हाइड्रोजन के होने की वजह से और इस पूरे ग्रुप को होने की वजह से और इस लिंकेज की वजह से ये एक अब एक नया कायरल कार्बन है। तो ये जो नया कायरल कार्बन की जनरेशन हो रही है, इसी कायरल कार्बन को हम लोग क्या बोलेंगे, anomeric carbon, शुगर्स में देखने को मिलता है। और इस anomeric carbon की वजह से यहाँ पर दो प्रकार के आइसोमर्स मिल रहे हैं, इन दोनों को हम लोग कहते हैं Anomers. ठीक है, इसे क्या कहेंगे, Anomers. ये Anomers क्यों होंगे, जब OH ग्रुप जो है हमारा वो राइट साइड में, इस पूरे के राइट साइड में लगा है। अब जब ऊपर रिंग सिस्टम बना रहे थे ऊपर नीचे बोल रहे थे, यहाँ पे हम बोल सकते हैं राइट साइड में, तो इसे हम लोग कहते हैं alpha, that is known as alpha D glucose. और अगर यही उल्टा लगा हो, ये इस साइड में आ जाए यानी लेफ्ट साइड में आ जाए, तब इस anomeric carbon के लेफ्ट साइड में होने पर इसे हम लोग कहते हैं बीटा। तो ये फिशर प्रोजेक्शन हो गई, और जो ऊपर स्ट्रक्चर बनाया था वो क्या था हमारा, हावर्थ प्रोजेक्शन हो गया। तो इस तरीके से आपको मालूम होना चाहिए कि जो हमारा Glucose है वो Open Chain Structure में भी पाया जाता है और साथ ही साथ ring structure में भी पाया जाता है। ring structure में किस प्रकार से कन्वर्ट हुआ ये मैंने आपको बताने की कोशिश की। अगर आपको इसके बाद भी थोड़ी से कोई प्रश्न है, आपके मन में कोई डाउट है, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और इसका PDF का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहां से आप इसको निकाल सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।